Hello friends, welcome to my दोस्तों, ये परीक्षण मापन एवं मूल्यांकन के जितने भी टॉपिक है उसका सीरीज चल रहा है। दोस्तों, आज मैं बताने वाली हूँ कि अच्छे परीक्षण की क्या कसौटियाँ होती हैं, यानी परीक्षण के मूल्यांकन की कसौटियाँ क्या-क्या होती है, यानी क्राइटेरियन फॉर टेस्ट इवैल्यूएशन, यानी Criteria of goodtest की क्या-क्या कसौटियाँ हैं। एंड दोस्तों, पूरी डिटेल में बताऊंगी, एक भी पॉइंट आप कभी नहीं भूलेंगे। इतना शॉर्ट में बताऊंगी दोस्तों, जो आपके एग्जाम्स में पूछा जाता है सिर्फ वही चीजें यहाँ पे होंगी। एंड दोस्तों, यदि आप TGT, PGT, KVS, NVS, LT की Physical Education से रिलेटेड किसी भी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो उसके सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी वीडियोज मेरे चैनल पे पड़े हैं, आप उन सबको देख करके अच्छे तैयारी कर सकते हैं। एंड दोस्तों, एमसीक्यू क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के डेली बेसिस पे आ रहे हैं, उनको देखना मत भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक पर। दोस्तों, परीक्षण के मूल्यांकन की कसौटियां यानी अच्छे परीक्षण की कसौटियां क्या होती हैं, यानी criteria for test evaluation, criteria of good test क्या होता है। तो दोस्तों, परीक्षण के मूल्यांकन की कसौटियां, एक अच्छे परीक्षण की तीन कसौटियां होती हैं। वैज्ञानिक प्रमाणिकता यानी साइंटिफिक ऑथेंटिसिटी, दूसरा प्रशासनिक व्यवहारिकता यानी एडमिनिस्ट्रेटिव फीजिबिलिटी, तीसरा शैक्षणिक प्रयोग यानी एजुकेशनल एप्लीकेशन। दोस्तों, वैज्ञानिक प्रमाणिकता के अंतर्गत विश्वसनीयता यानी Reliability, वैधता यानी validity, वस्तुनिष्ठता यानी Objectivity, Norms एंड मानक यानी स्टैंडर्ड्स आते हैं। एंड प्रशासनिक व्यवहारिकता क्या क्या होना चाहिए एक अच्छे परीक्षण के लिए? टाइम, मनी, इक्विपमेंट, निष्पक्षता होना चाहिए और उसकी उपयोगिता अच्छी होनी चाहिए, उसमें स्पष्टता यानी क्लियरनेस होना चाहिए और मनुष्य के लिए होना चाहिए, जिसपे हम उस परीक्षा को प्रयोग कर रहे हैं वो होना चाहिए, परीक्षणकर्ता टेस्टर होना चाहिए, अर्थपूर्ण होना चाहिए यानी मीनिंगफुल होना चाहिए, वह सरलतम यानी इजी रूप में होना चाहिए। ये आपके प्रशासनिक व्यवहारिकता के अंतर्गत आते हैं। एंड तीसरा है शैक्षणिक उपयोग, उसका एजुकेशनल एप्लीकेशन यानी कि वो जो हम टेस्ट बनाए हैं उस शिक्षा के लिए कितना उपयोगी है, वह शिक्षा शैक्षणिक उपयोग में शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, सांस्कृतिक रूप से उपयोगी होना चाहिए। तो दोस्तों, एडमिनिस्ट्रेटिव प्रशासनिक व्यवहारिकता एंड शैक्षणिक प्रयोग, तो प्रत्येक टॉपिक आप सुनकर ही समझ सकते हैं, बट इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है वैज्ञानिक प्रमाणिकता। तो इसके पांचों टॉपिक को हम एक एक करके समझेंगे। एंड दोस्तों, यहाँ पे क्वेश्चन इस प्रकार से भी पूछता है कि परीक्षा के मूल्यांकन की कसौटियां, अच्छे परीक्षा के मूल्यांकन की कसौटियां कौन कौन सी होती हैं, तो कौन कौन सी होती है? तीन, वैज्ञानिक प्रमाणिकता, प्रशासनिक व्यवहारिकता, शैक्षणिक प्रयोग। इसमें से हम डिटेल में बताने वाले हैं वैज्ञानिक प्रमाणिकता के अंतर्गत सभी टॉपिक्स के बारे में।
तो चलिए जानते हैं वैज्ञानिक प्रामाणिकता के बारे में। तो वैज्ञानिक प्रामाणिकता के अंतर्गत सबसे पहले आता है विश्वसनीयता, Reliability. दोस्तों, यह किसी भी टेस्ट के मापन का विश्वसनीय बिंदु होता है। इसे कंसिस्टेंसी, डिपेंडेबिलिटी, स्टेबिलिटी, ट्रस्टवर्दीनेस और रिपीट, रिपीटेबिलिटी भी कहा जाता है। दोस्तों, यानी कि विश्वसनीयता स्थापित करने के लिए एक ही समूह पर बनाए गए परीक्षणों को एक से अधिक बार टेस्ट किया जाए तो हर बार परिणाम एक जैसे ही आए, यानी बार बार परीक्षण लेने पर एक जैसे स्कोर आए। यानी कि दोस्तों, आपने कोई नया परीक्षण बनाया और उसको एक समूह एक से अधिक बार आप प्रयोग कर रहे हैं और हर बार उसका रिजल्ट जो परिणाम है एक जैसा आ रहा है, तो माना जाएगा कि वो विश्वसनीय है, Reliability उसकी सही है। यानी दोस्तों, परीक्षण कभी भी कहीं भी कितनी बार भी आयोजित किया जाए परिणाम एक जैसे ही आए, इसी को विश्वसनीयता माना जाता है। यानी एग्जाम्पल के लिए दोस्तों कि 10 खिलाड़ियों की हम फ्लेक्सिबिलिटी यानी लचकता मापना है तो हम सिट एंड रीच टेस्ट के द्वारा उसको माप रहे हैं और उसके दसों खिलाड़ियों के सूचीबद्ध कर लिए सबके परिणाम को, और फिर से एक महीना बाद फिर उसी परीक्षण को उन्हीं बच्चों पर हम कर रहे हैं, तो फिर पूर्व की जैसा आए तो कहा जाएगा कि ये विश्वसनीय परीक्षण है। और इसकी गणना दोस्तों सहसंबंध यानी कोरिलेशन के आधार पर किया जाता है। यदि सहसंबंध कोरिलेशन 0.84 से ऊपर आए तो टेस्ट बहुत अच्छा कहलाता है। दोस्तों, किसी परीक्षण की विश्वसनीयता के मापने के लिए यानी गणना करने के लिए निम्न विधियों का प्रयोग किया जाता है। इन पांच विधियों का प्रयोग किया जाता है। ये पांचों विधि पूछा जाता है, आपको इसको याद रखना बहुत जरूरी है। इसके बारे में डिटेल में नहीं बताएंगे दोस्तों क्योंकि इसका नाम ही अक्सर पूछता है। तो ये पांचों विधि है विश्वसनीयता Reliability के। पहला है परीक्षण पुनः परीक्षण विधि यानी टेस्ट रीटेस्ट मेथड। दूसरा है समानांतर समरूप विधि यानी पैरेलल फॉर्म मेथड अल्टरनेट। तीसरा अंतर्पदी समरूपता विधि यानी इंटरनल कंसिस्टेंसी रिलायबल मेथड या इंटरनल आइटम कंसिस्टेंसी। चौथा है अर्ध विच्छेदन विधि स्प्लिट हाफ मेथड। यह स्प्लिट हाफ मेथड कई बार पूछा जाता है दोस्तों, जो आपका टेस्ट रीटेस्ट मेथड है पहला और ये चौथा।
अर्धविच्छेदन स्प्लिट हाफ मेथड बार बार पूछा जाता है कि किसके अंतर्गत आता है, तो Reliability के अंतर्गत आता है। एंड पांचवा है कूडर रिचर्डसन विधि, ठीक है, कूडर रिचर्डसन मेथड। तो दोस्तों जो इसमें परीक्षण पुनः परीक्षण होता है, परीक्षण पुनः परीक्षण जो होता है, इसमें क्या होता है कि एक ही परीक्षण को एक ही समूह पर दो बार, जैसे टेस्ट रीटेस्ट यानी परीक्षण पुनः परीक्षण, एक ही परीक्षण को एक ही समूह पर दो बार आयोजित किया जाता है। फिर दोनों के मध्य कोरिलेशन अच्छा होगा तो माना जाएगा कि विश्वसनीयता अच्छा है। एंड जो पैरेलल फॉर्म होता है दोस्तों दूसरा, उसमें एक परीक्षण के टेस्ट आइटमों के दो परीक्षण, मान लीजिए कोई टेस्ट परीक्षण है, उसके दो टेस्ट आइटमों को एक ही समूह पर किया जाता है और सूची तैयार कर ली जाती है, दोनों के मध्य कोरिलेशन निकाला जाता है और अच्छा आने पर उसे माना जाता है कि वो विश्वसनीय है। तीसरा होता है इंटरनल कंसिस्टेंसी मेथड यानी अंतर्पदी समरूपता, इसमें भी समरूपता स्थापित की जाती है दोस्तों। एंड दोस्तों चौथा होता है अर्ध विच्छेदन विधि यानी स्प्लिट हाफ मेथड, जैसे कि इसका नाम ही है स्प्लिट हाफ, जैसे टेस्ट रीटेस्ट में एक ही परीक्षण को दो बार आयोजित किया जाता है और जबकि स्प्लिट हाफ मेथड में परीक्षण को एक बार ही आयोजित किया जाता है। फिर सब्जेक्ट यानी प्रयोज्यों को उनके परिणाम के आधार पर आधार मानकर दो भागों में सम प्लस विषम में बांट दिया जाता है, यानी पहले भाग में विषम संख्या वाले क्रमांक पर आने वाले प्रयोज्यों यानी सब्जेक्ट को परिणाम आते हैं और दूसरे भाग में सम संख्या वाले क्रमांक पर आने वाले प्रयोज्यों यानी सब्जेक्ट को परिणाम आते हैं। यानी कि दोनों को जिन लोगों का हम परीक्षण कर रहे हैं उन सबको विषम संख्या वाले एक जगह और सम संख्या वाले एक जगह क्रमांक में रखेंगे और उसमें कोरिलेशन निकाला जाएगा, उसके आधार पर परीक्षण किया जाता है। एंड दोस्तों ये तो था आपका Reliability यानी विश्वसनीयता। एंड वैज्ञानिक प्रमाणिकता के अंतर्गत दूसरा आता है वैधता यानी प्रमाणिकता यानी validity. दोस्तों इसमें यह देखा जाता है कि व्हाट पर्पज टू मेजर यानी कि किस उद्देश्य से इसको बनाया गया है, यानी परीक्षण जिसके लिए बनाया गया है क्या वह उसी को माप रहा है, यानी परीक्षण अपने उद्देश्य को पूरा कर रहा है या नहीं। पूरा कर रहा है तो वह वैध है, यानी कि जिस उद्देश्य उद्देश्य से उस परीक्षण को बनाया गया है क्या वह उसी उद्देश्य को पूरा कर रहा है। इसका मापन करते समय पहले हम नए बनाए जा रहे परीक्षण को एक छोटे समूह पर प्रयोग करेंगे, और फिर किसी दूसरे प्रमाणिक परीक्षण को इन्हीं बच्चों के ऊपर प्रयोग करेंगे। यदि दोनों परीक्षणों के परिणाम एक जैसे आते हैं तो हम उस परीक्षण की वैधता कहेंगे। मान लीजिए दोस्तों कि कोई नया परीक्षण हम बनाए हैं, उससे किसी छोटे समूह पर हम प्रयोग कर रहे हैं, उसको प्रयोग करने के बाद किसी दूसरे प्रमाणिक परीक्षण जिस जो पहले से बना हुआ है, प्रमाणित है, उसको प्रयोग करेंगे, दोनों का सेम आता है परिणाम तो समझेंगे कि यह वैध है, उसी परिणाम को माप रहा है। यानी दोस्तों यदि बैडमिंटन का एक टेस्ट है, किसी व्यक्ति की सर्विस करने की क्षमता को मापता है बैडमिंटन का टेस्ट, और तथा वह वही टेस्ट बाकी में भी सर्विस क्षमता को ही मापता है तो वो वैध है। मान लीजिए कोई मानसिक योग्यता का परीक्षण है, व्यक्ति की मानसिक योग्यता के बारे में ही बताता है, न कि दूसरे चीज के बारे में, तो वो वैध है। दोस्तों वैधता यानी validity के भी कई प्रकार होते हैं। validity दोस्तों, validity भी आपके सात प्रकार का होता है। पहला है फेस validity, जिसे सर्वोच्च महत्व दिया जाता है। दूसरा कंटेंट validity यानी विषय वस्तु वैधता। तीसरा कंस्ट्रक्ट validity यानी निर्माण वैधता। चौथा फॉरकास्टिंग validity यानी पूर्वानुमान वैधता। चौथा है क्राइटेरियन validity यानी मापदंड योग्यता वैधता यानी चौथा, पांचवा है, छठवां है स्टेटस validity यानी स्तर प्रमाणिकता। सातवां है कॉन्करेंट validity यानी समकालीन या समवर्ती वैधता। तो दोस्तों एक तो था आपका Reliability एंड validity के बारे में। अब तीसरा बात करते हैं वैज्ञानिक प्रमाणिकता के अंतर्गत वस्तुनिष्ठता। दोस्तों एक बात बता देते हैं कि वैधता जो होती है वो सबसे पहले निर्धारित की जाती है। वैधता क्या होता है? वैधता को हम सबसे पहले किसी भी परीक्षण के निर्माण में वैज्ञानिक प्रमाणिकता हेतु वैधता सबसे पहले निर्धारित की जाती है। वैधता क्या होता है? सबसे पहले वैधता निर्धारित की जाती है। तब तीसरा है दोस्तों वैज्ञानिक प्रमाणिकता के अंतर्गत Objectivity यानी वस्तुनिष्ठता। दोस्तों इसमें क्या होता है कि एक परीक्षण को किसी एक समूह पर प्रयोग किया जाता है, वह इस हेतु दो से अधिक एक्सपर्ट को उनके ऑब्जर्वेशन के लिए बैठा दिया जाता है और वह परिणाम एक जैसा आए तो कहेंगे कि परीक्षण वस्तुनिष्ठ है। यानी कि दोस्तों कोई परीक्षण आप बनाए हैं, किसी समूह पर उसका प्रयोग कर रहे हैं और उसको मूल्यांकन के लिए एक से अधिक एक्सपर्ट यानी कि बहुत सारे एक्सपर्ट आप बैठाए हैं कि आप लोग ऑब्जर्वेशन करके बताइए और सभी लोग एक ही जैसा बताते हैं तो माना जाएगा कि परीक्षण जो है वस्तुनिष्ठ है, Objectivity है। दोस्तों इसे अंग्रेजी में यूनिफॉर्मिटी ऑफ टेस्ट भी बोला जाता है। Objectivity को, वस्तुनिष्ठता को यूनिफॉर्मिटी ऑफ टेस्ट भी बोला जाता है।
जिन परीक्षणों में वस्तुनिष्ठता पाई जाती है वे परीक्षण श्रेष्ठ परीक्षण माने जाते हैं। इसके द्वारा किसी परीक्षण के प्रयोग से आने वाले परिणामों की गहराई यानी कि वर्थ को मापा जाता है। परीक्षण तभी वस्तुनिष्ठ हो सकता है दोस्तों जब उसके मापन वाले या उसका उपयोग करने वाले निष्पक्ष निर्णय, निष्पक्ष सोच के हो। यानी दस लोग एक्सपर्ट उसको ऑब्जर्वेशन के लिए बैठे हैं, दसों लोग निष्पक्ष रहेंगे तभी वो अच्छा निर्णय देंगे। उदाहरण के लिए दोस्तों, टेबल टेनिस खेल का एक परीक्षण जो छात्रों की सर्विस क्षमता को मापने के लिए बनाया जा रहा है, तो उस परीक्षण को वस्तुनिष्ठता नापने के लिए पांच से छह विशेषज्ञों द्वारा टेबल टेनिस की सर्विस को परीक्षणों के मापदंडों के अनुसार मापा जाता है। यदि सभी विशेषज्ञों के द्वारा परिणाम एक जैसा बताते हैं या आता है तो उसे वस्तुनिष्ठ माना जाएगा। एंड दोस्तों अब चौथा है वैज्ञानिक प्रमाणिकता के अंतर्गत Norms यानी प्रमाप। ये क्या होता है दोस्तों? Norms वह संकेत होता है, वह स्केल होता है दोस्तों। Norms वह स्केल होता है जो रो स्कोर यानी जो मेजरमेंट होता है, जो हम परीक्षण किए हैं उसका मेजरमेंट्स जो भी है हर एक बच्चे का, उसको एक कॉलम में वर्गीकृत किया जाता है स्टेप बाय स्टेप। तो जो रो स्कोर को मेजरमेंट, रो स्कोर यानी मेजरमेंट को मानक स्कोर यानी Standard में परिवर्तित करता है, जिसके आधार पर कोई वरीयता सूची तैयार की जा सकती है, तुलना की जा सकती है। यानी एक प्रकार का औसत होता है जो संबंधित चरों के आंकने तथा तुलना करने में सहायक होता है। दोस्तों Norms किसी विशेष जनसंख्या का प्रतिनिधित्व करता है जो किसी परीक्षण के उपयोग के उपरांत प्राप्त स्कोर को दर्शाता है। यानी दोस्तों मान लीजिए सौ बच्चे हैं, सौ बच्चे का स्कोर इतना इतना आया, उस सौ बच्चों के स्कोर को हम एक चार्ट द्वारा हम निर्धारित कर दिए कि इसका इतना आयु है, ये लड़, ये इतने लड़के हैं, इतने लड़कियां हैं, इसका आयु वर्ग इतना है, इसका आयु वर्ग इतना है, इसने इतना नंबर पाया, इसने इतना नंबर पाया, ये सब इस तरह जो निर्धारित एक चार्ट द्वारा किया जाता है उसको Norms कहते हैं। यानी कि Norms द्वारा किसी Norms द्वारा किसी शिक्षक या छात्र को यह सूचना प्राप्त होती है कि संबंधित जनसंख्या में अन्य की तुलना में उसका स्तर क्या है। दोस्तों अलग-अलग क्राइटेरिया में हम बांटेंगे तभी तो हम सोचेंगे कि हम किस स्थान पे हैं। Norms अक्सर उम्र, ग्रेड, ऊंचाई, भार तथा या इसके संयुक्त विशेषता पर आधारित होता है। ये लाइन वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। Norms किस आधार पर तैयार किया जाता है? उम्र, ग्रेड, ऊंचाई, भार या उसके संयुक्त विशेषता पर। यानी दोस्तों आ, किसी लड़के लड़की का उम्र क्या है, उसका ग्रेड कितना पाया है, उसकी ऊंचाई कितना है, उसका भार कितना है, ये सब एक चार्ट बनाया जाता है।
Norms आयु, लिंग आदि के आधार पर अलग अलग तैयार किया जाता है, इसलिए Norms को जिस आयु व लिंग के आधार पर बनाया गया है उसी पर लागू करना चाहिए। तो ये आपका Norms हो गया दोस्तों। एंड Norms दोस्तों इस हेतु निम्न सांख्यिकी तकनीकों का प्रयोग किया जाता है, percentile scale, T scale, Hull scale, six sigma scale. अब बात करते हैं दोस्तों मानक यानी Standard की। Standard क्या होता है दोस्तों, जैसे कि 100 बच्चों का आपने तालिका में बताया बनाया, उसमें से एक मानक होता है कि 90% लाने वाला सबसे फर्स्ट स्थान पर रहेगा, 80% लाने वाला सेकंड स्थान पर रहेगा। इस प्रकार का जो वरीयता सूची एक Standard, एक श्रेष्ठतम बिंदु तैयार किया जाता है, उसी को हम Standard कहते हैं। यानी किसी प्रमाप यानी Norms के स्तरों को अलग अलग से संबोधित किया जाता है, उन्हीं बिंदुओं में से एक बिंदु को गुणवत्ता के बिंदु के आधार पर माना जाता है। ये मान लीजिए आप 10 क्राइटेरिया बनाए कि हाँ इतना थर्ड ग्रेड का है, इतना सेकेंड ग्रेड का है, इसमें से ऐसे ऐसे करके जो एक बिंदु तो आप बनाते हैं ना कि ये सबसे फर्स्ट ग्रेड का होगा, इतना इतना मानक जो लाएगा, तो किसी विशेष समूह के लिए निर्धारित उद्देश्यों को प्राप्त करने हेतु आंकड़ों की गुणवत्ता व विशेषता के स्तर को मानक कहते हैं। तो दोस्तों ये था आपके एक अच्छे परीक्षण के क्राइटेरिया क्या होता है। तो I hope कि दोस्तों ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों मैंने बहुत ही शॉर्ट में बताया है, या आप बुक में पढ़ेंगे तो बहुत ही ज़्यादा है, इसलिए जो भी पूछा जाता है बस मैंने उसी चीज़ को बताया है। I hope कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। एंड दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक भी शेयर कीजिए जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे डेली बेसिस पे मैं आपके लिए वीडियो ला सकूँ। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।